हेलो एवरीवन, ये है हमारा USB weighbridge indicator, जिसके अंदर हमें USB port, USB connectivity मिल जाती है computer के साथ। इसके अंदर टोटल तीन पोर्ट आते हैं, एक USB port, एक serial port जिसमें हम एक्स्ट्रा डिस्प्ले कनेक्ट कर सकते हैं, और लोड सेल का पोर्ट। USB port से आप इसका वेट का डेटा computer में डायरेक्टली ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इसमें आप कोई भी USB D type table cable लगा सकते हैं। ये आपका USB computer में चला जाएगा और ये इंडिकेटर के पीछे लग जाएगा। तो अब देखते हैं कि इसमें computer में डेटा लेना कैसे है। हमने पहले से ही एक वायर इंडिकेटर से computer में जोड़ी हुई है। सबसे पहले आपको कोई सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना है, Hyper Terminal या फिर कोई और टर्मिनल जिस पे आप वेट का डाटा देख सकते हैं। उसके लिए आपको एक वेबसाइट पे जाना है, eagleweigh.com। वेबसाइट खुल जाएगी। उसके बाद आपको जाना है डाउनलोड्स में। डाउनलोड्स में आप नीचे जाएंगे तो आपको एक सॉफ्टवेयर दिखेगा, टर्मिनल। इसको हमें डाउनलोड करना है। यहाँ पर आपको डाउनलोड का लिंक आ जाएगा, इसको डाउनलोड करेंगे। यहाँ से डाउनलोड एनीवे कर देंगे। तो हमारा सॉफ्टवेयर डाउनलोड हो चुका है। अब इसको यहीं से रन कर देंगे। अब आप देखेंगे ये सॉफ्टवेयर खुल गया है। ये बिल्कुल Hyper Terminal के जैसे है। यहाँ पर आपको बटन दिख रहा होगा रीस्कैन का। आपने रीस्कैन करना है तो यहाँ पर पोर्ट्स दिखाने लग जाएगा आपको। हमारे केस में कॉम फोर आ रहा है, आप दूसरे computer में चलाएंगे तो कॉम सिक्स भी आ सकता है, कॉम टू भी आ सकता है, कॉम थ्री भी आ सकता है। तो यहाँ से आपको जो भी आपके सिस्टम में पोर्ट आ रहा है उसको चलाना है, उसको सेलेक्ट करना है। यहाँ से आपको बॉड रेट सेलेक्ट करनी है। हमारे इंडिकेटर के लिए बॉड रेट रहेगी बारह सौ, तो हमने यहाँ पे बारह सौ सेलेक्ट किया और कनेक्ट कर देना है। आप देखेंगे यहाँ पर नीचे वेट आना शुरू हो गया, मतलब आपका computer में डेटा ट्रांसफ़र शुरू हो गया। देखेंगे वन सिक्सटी फाइव वेट है, वन सिक्सटी, वन सेवेंटी, यहाँ पर वेट आना शुरू हो गया। अब आप कोई भी weighbridge software में इसका डाटा ले सकते हैं। आपको कुछ नहीं करना है, weighbridge software में पोर्ट सेलेक्ट करना है और आपका weighbridge software में भी डाटा ट्रांसफ़र शुरू हो जाएगा। इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि आपको USB converter कोई ऐसे लगाना नहीं पड़ता बीच में, सीरियल USB converter कुछ भी नहीं लगाना पड़ता, डायरेक्ट USB के साथ computer में weight transfer हो जाएगा। Thank you.